नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि एक अगस्त के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो है वो आपके मेन अपडेट्स यहाँ पे रहने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोग जो है वो H P U G first और सेकंड ईयर का जो रिजल्ट है उसके रिगार्डिंग जो है वो बात करेंगे। इसी के साथ एच पी पी जी की Classes जो है वो इस दिन से शुरू होंगी, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। साथ में ही हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी की जो बी एड की काउंसलिंग की मेरिट लिस्ट है उसके रिगार्डिंग जो है वो अपडेट आया हुआ है, तो उसके बारे में भी जो है वो बात करेंगे। साथ में ही सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के जो यूजी फर्स्ट ईयर के रिजल्ट हैं उनके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। इसी के साथ एचपी में जो है वो इनका काउंसलिंग शेड्यूल जो है वो स्थगित हो गया है, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। साथ में ही Himachal Pradesh university regional centre Dharamshala में काउंसलिंग का जो शेड्यूल है वो यहाँ पर जारी हो गया है, तो उसके रिगार्डिंग भी जो है वो अपडेट रहेगा। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे Himachal Pradesh university regional centre Dharamshala की बात करें तो उन्होंने यहाँ पे पीजी कोर्सेज के लिए जो काउंसलिंग है उसका शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया है। तो काउंसलिंग का जो यहाँ पे समय रहेगा वो सुबह दस बजे से लेके रहेगा और इसके लिए जो है वो जो भी कैंडिडेट है उनको अपने यहाँ पे ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेके जो है वो एचपी रीजनल सेंटर धर्मशाला में जिस दिन उनकी काउंसलिंग होगी उस दिन वहाँ पे पहुँचना होगा। अब काउंसलिंग शेड्यूल की बात करें तो यहाँ पे एमए इंग्लिश और एमकॉम की जो काउंसलिंग है वो सात अगस्त को आयोजित करवाई जाएगी। इसी के साथ एमए हिस्ट्री, एमसीई और पीजीडीसी की जो काउंसलिंग है वो यहाँ पे आठ अगस्त को आयोजित करवाई जाएगी। इसी के साथ MA, MSc maths, MA economics, MA Sanskrit की जो काउंसलिंग है वो यहाँ पे नौ अगस्त को आयोजित करवाई जाएगी। इसी के साथ एलएलबी, एमए पॉलिटिकल साइंस की जो काउंसलिंग है वो दस अगस्त को करवाई जाएगी। इसी के साथ एमएससी जियोलॉजी और एमए हिंदी की जो काउंसलिंग है वो यहाँ पे ग्यारह अगस्त को आयोजित करवाई जाएगी। बाकी यहाँ पे एमबीए की जो काउंसलिंग है उसके लिए यहाँ पे अलग से जो शेड्यूल है वो जारी होगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो यहाँ पे एचपीयू के जो यूआईटी यहाँ पे सेंटर है उसमें बीटेक लेटर एंट्री की काउंसलिंग जो है वो स्थगित हो गई है। तो एचपीयू यूआईटी ने बीटेक कोर्स के सेकंड यहाँ पे ईयर में डिप्लोमा धारकों को लेटर एंट्री आयोजना के तहत दिए जाने वाले प्रवेश की काउंसलिंग स्थगित कर दी है। पिछले सर्टिफिकेट और डिप्लोमा कोर्स के परिणाम घोषित न होने के कारण ये काउंसलिंग यहाँ पे स्थगित की गई है। अब इसके लिए जो आवेदन करने की अंतिम तिथि है उसको भी यहाँ पे बढ़ा दिया गया है। तो अब जो भी यहाँ पे छात्र हैं वो पाँच अगस्त तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और पाँच अगस्त तक ये पोर्टल जो है वो खुला रहेगा और उसके बाद जो है वो यहाँ पे काउंसलिंग का शेड्यूल जो है वो जारी होगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका एचपीयू की पीजी की जो अभी एडमिशन्स हुई उनकी कक्षाएं कब से शुरू होंगी उससे संबंधित रहने वाला है। तो अगस्त के सेकंड वीक में शुरू होंगी पीजी की कक्षाएं। एचपीयू में इस बार डेढ़ हफ्ते देरी से शुरू होगा सेशन। तो एचपीयू का नया शैक्षणिक सत्र जो है वो इस बार करीब डेढ़ हफ्ते से देरी से शुरू होगा। एचपीयू ने नए सत्र की प्रवेश प्रक्रिया को पूरा करने के लिए पाँच अगस्त तक की समय सीमा जो है वो तय की है। नए सेशन के यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर की कक्षाओं का शेड्यूल जो है वो जारी होगा। ऐसे में अगस्त के दूसरे या तीसरे हफ्ते में कक्षाएँ शुरू हो जाएंगी। हालांकि इस बार एचपीयू ने पीजी प्रवेश प्रक्रिया को ध्यान में रखते हुए यूजी अंतिम वर्ष का जो परिणाम है वो बिना मेरिट के चलते ही समय पर घोषित कर दिया था। इसके चलते छात्र तय शेड्यूल के अनुसार पीजी कोर्स की काउंसलिंग में अपीयर हो सके। इकतीस जुलाई को यूनिवर्सिटी के सभी विभागों में नॉन सब्सिडाइज सीटों की काउंसलिंग की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। पाँच अगस्त तक मेरिट आधार वाले जो यहाँ पे कोर्सेज हैं उनमें प्रवेश परीक्षा और जो पीजी के कोर्सेज थे उन सभी का जो प्रक्रिया वो पूरी कर ली जाएगी। इसके बाद जो है वो यहाँ पे क्लासेस शुरू हो जाएंगी और यहाँ क्लासेस जो है वो यहाँ पे अगस्त सेकंड या थर्ड वीक में ही जो है वो शुरू होंगी। और इसके रिगार्डिंग जो भी यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को जल्दी ही देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट, अब अगर हम लोग यहाँ पे HPU B.Ed की जो काउंसलिंग होनी है उसकी मेरिट लिस्ट की बात करें तो वो मेरिट लिस्ट जो है वो अभी सेवन या एट डेज़ के अंदर जो है वो यहाँ पे आ जाएगी। तो बीएड में एडमिशन के लिए सरकार इसी सप्ताह जारी करेगी रोस्टर। तो बीएड में एडमिशन लेने के लिए जो मेरिट यहाँ पे जारी होगी सीटों के आवंटन के लिए वो यहाँ पे रोस्टर तैयार होने के बाद ही शुरू होगी। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश सरकार जो है वो किसको कितनी सीटें मिलनी है उसके लिए एक रोस्टर जो है वो तैयार करती है, लेकिन ये रोस्टर अभी तक जो है वो हिमाचल गवर्नमेंट ने एचपीयू को नहीं भेजा है। तो इसके रिगार्डिंग जो है वो एचपीयू ने हिमाचल गवर्नमेंट को यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे रोस्टर मिलते ही जो है वो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में बीएड में दाखिले के लिए जो काउंसलिंग है वो आयोजित करवाई जाएगी और मेरिट लिस्ट जो है वो जारी की जाएगी। तो जैसे ही गवर्नमेंट से रोस्टर मिल जाता है तो आपकी मेरिट लिस्ट आ जाएगी और उसके बाद जो है वो यहाँ पर काउंसलिंग करवा दी जाएगी। और जो ये डिले हो रहा है बीएड की जो मेरिट लिस्ट है उसको आने में, तो रीज़न इसका यही है कि एचपीयू ने ने यहाँ पे जो है वो अभी तक गवर्नमेंट की तरफ से एचपीयू को कोई भी रोस्टर यहाँ पे नहीं मिला हुआ है। इसी कारण से जो है वो यहाँ पे मेरिट लिस्ट जो है वो लेट आ रही है और यहाँ पे जो परीक्षा हुई थी वो एक जुलाई को हो गई थी। अब सूत्रों के अनुसार काउंसलिंग शेड्यूल जारी करने से पहले हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के बीच एक बैठक होगी। बताया जा रहा है कि सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने अपने अधीन आए बीएड कॉलेजों की सीटों को भरने के लिए बीते दिनों पूर्व जो है वो एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, लेकिन अब उसको जो है वो उन्होंने विड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ पे मे बी जो मेन बात यहाँ पे निकल के भी आ रही थी कि जो काउंसलिंग है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी और सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी की, वो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी मंडी ही, सॉरी यहाँ पे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी शिमला ही जो है वो आयोजित करवाएगी। बाकी इसके रिगार्डिंग जैसे ही ऑफिशियल अपडेट आ जाएगा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। अब यहाँ पे और बात करें तो करीब यहाँ पे आठ हज़ार बी एड की सीटें भरी जानी है, जिसमें जो है वो एचपीयू में गवर्नमेंट सीट होंगी और जो यहाँ पे कॉलेज ऑफ एजुकेशन धर्मशाला है वहाँ पे गवर्नमेंट सीट्स ही होंगी। बाकी इसमें सेवेंटी थ्री निजी बीएड कॉलेज जो हैं वो होंगे। अब टेस्ट की बात करें तो यहाँ पे बीस हज़ार नौ सौ तिरासी उम्मीदवारों ने जो है वो टेस्ट दिया है। इसी के साथ यहाँ पे एक dean of studies Himachal Pradesh university की भी एक स्टेटमेंट आई थी, तो उन्होंने बोला था कि बीएड की प्रवेश प्रक्रिया को आगे बढ़ाने के लिए प्रदेश सरकार ने इसी सप्ताह रोस्टर मिलने की जो है वो उम्मीद है। रोस्टर मिलते ही HPU मेरिट लिस्ट जो है वो जारी करेगा, उसके बाद काउंसलिंग शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा और प्रवेश प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाएगा। यानी कि जो आपका मेरिट लिस्ट है वो यहाँ पे विद इन वन वीक जो है वो आ जाएगी।
अभी यहाँ पे अगर हम लोग H P U G first और सेकंड ईयर के जो रिजल्ट्स हैं उनकी बात करें तो यहाँ पे बड़े ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं वो मुझसे पूछ रहे थे कि रिजल्ट कब तक आएगा। तो जो यूजी सेकंड ईयर का रिजल्ट है वो यहाँ पे विद इन वीक आना शुरू जो है वो हो जाएगा और जो फर्स्ट ईयर का रिजल्ट है वो अगस्त जो सेकंड वीक है उसके बाद ही जारी होगा, यानी कि थर्ड फोर्थ वीक में ही जो है वो फर्स्ट ईयर का यहाँ पे रिजल्ट आएगा और जो सेकंड ईयर के रिजल्ट अभी विद इन वीक यहाँ पे आने शुरू हो जाएंगे। बाकी अगर किसी का रिजल्ट जैसे ही आएगा मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। बाकी आपको पता ही है कि एच पी कोई पर्टिकुलर डेट तो देता नहीं है, तो जो भी एच पी ने पहले स्टेटमेंट दी थी कि जो उन्होंने बोला था यूजी थर्ड ईयर का जो रिजल्ट है वो उन्होंने जैसे 10 जुलाई तक बोला था जारी करने के लिए, लेकिन उन्होंने जो है वो 17 से 18 जुलाई तक का टाइम यहाँ पे ले लिया और उन्होंने बोला था कि जैसे यहाँ पे यूजी सेकंड ईयर का रिजल्ट है वो अगस्त में जो है वो जारी होगा। तो अभी आप लोग देख के चलो कि सेवन टू एट डेज़ के बीच बीच आपका रिजल्ट जो है वो जारी हो जाएगा। बाकी उसके रिगार्डिंग जैसे ही अपडेट आएगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसी के साथ अगर हम लोग यहाँ पर जो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी है उसके यूजी फर्स्ट ईयर के रिजल्ट की बात करें तो उनका रिजल्ट भी जो है वो यहाँ पे अगस्त सेकंड वीक के बाद ही जो है वो जारी होगा। बाकी उनके रिजल्ट के रिगार्डिंग भी कोई और अपडेट आएगा तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर दूंगा। तो दोस्तों हमारे आज के कुछ एक अपडेट्स, अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। और इसके बाद भी अगर आपको लोगों को कोई डाउट आता है, आपकी कोई क्वेरी है, तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो जैसे आप मेरे telegram group को ज्वाइन करोगे उसके बाद जो भी आपका डाउट है क्वेरी होगी उसके रिगार्डिंग आप लोगों ने वहाँ पर मुझे पर्सनली मैसेज कर देना है, जहाँ पर मैं आपके डाउट और क्वेरी को दूर करने की पूरी कोशिश जो है वो करूँगा। धन्यवाद।